हाई मैं मुहल एनलपी मास्टर ट्रेडर यह वीडियो आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब करें शेयर करें खुद फाइदा उठाए और अपने दोस्तों को हेल्प करें उनको ग्रोह होने में हनुमान जी की जो लाइफ है वो हमको बहुत कुछ कहती है नॉबर वन हमारे अंदर जो शक्तिया है उसको हम कहते हैं resourcefulness Resourcefulness means कि जब हम अपनी capabilities का, अपनी knowledge का, अपनी skills का इस्तमाल कर पाए और ज़्यादा तर लोग के पास यही challenge है कि जो हमारा potential है, जो हमारी capabilities है उनका हम ठीक से हमको समझ ही नहीं है, हम क्या पैदा कर सकते हैं हमको समझ नहीं है हम जो जिस भगवान के हम अंश हैं, हमको उसकी respect नहीं है तो हनुमान जी हमको सिखाते हैं कि अगर हम अपनी capabilities को, अपनी power को समझ ले देन एक आम इंसान से हम extraordinary फिलाई करने वाले इंसान बज़ जाते हैं फिर जब हनुमान जी जाते हैं तो उनको ऐसा नहीं होता कहां जाना है वो बिल्कुल goal specific crystal clear होता है फिर जब वो आगे जाते हैं तो बहुत सारे challenges आते हैं कहीं पर कोई रोकता है, कभी कोई challenge करता है तो हनुमान जी क्या करते हैं? फ्लेक्सिमिलिटी का इस्तिमाल करते हैं कहीं पर बहुत छोटे बन जाते हैं और कहीं पर बहुत बड़े बन जाते हैं क्योंकि उत्देश क्या है केवल जीतना गोल की प्रापती तो जहां पर हम छोटे बनके जीत सकते हैं तो flexibility को enjoy करना चाहिए चोटे बने या बड़े बने ये हमको हनुमान जी ने दिखाया कि कहीं पर हमको अपने अपने आपको अपनी इगो को कम भी करना पड़ सकता है इसके बाद ऐसा एक ऐसा यंत्र है एक ऐसा पावर है कि जो आप की reflection दिखाता है कभी भी हनुमान जी को अपने उपर और अपने अपने भगवान के उपर कभी भी भी बिलीफ नहीं हिला बिलीफ मीज आपकी वो शक्ती है वो आपकी inner power है जो आपको move करती है ट्रांस्पोर्ट करती है उस possibility of future में और आपको जो present का जो frustration है उससे निकालती है और भवश की संभावनाव में आपको ट्रांस्पोर्ट करती है बिलीफ हनुमान ची का और इसी स्टोरी से लगा हुआ एक और पात्र है जिसको हम शबरी कहते हैं बिलीफ को समझना है तो शबरी का हमको अध्यान करना चाहिए शबरी के गुरुजी ने बोला कि आपको भगवान मिलने आएंगे और उस समय शबरी की उम्र के बारे साल थी बारे साल की शबरी को कभी भी ऐसा मैसूस नहीं हुआ कि भगवान उससे नहीं मिलने आएंगे वो उसी दिन से उनको बिलीफ मन गया ये पूरा भरोसा हो गया और वो अगले दिन से ऐसे तयारी करती है भगवान की स्वागत में कि फूल मिछाते है और भगवान नहीं आते और जब शबरी को भगवान की प्राप्ती होती है उस समय वो वृत्ध हो चुपी होती है इतने सालों का जो इंतिजार है इसी कोई belief कहते है इसी कोई हम विश्वास कहते है और जो आपको सफल बनाता है हनुमान जी का जो दिरिश्टान्थ है हमें एक संपूर एक purity जहां पे आपको अपने उपर कोई doubt ना हो कोई worry नहीं हो वो हमको हनुमान बनाता है अगर आपको अपनी resources का इस्तमाल पता चल जाए और आप उनको इस्तमाल करें आप अपनी capabilities को इस्तमाल करें अपने goal पे focus रखें और रास्ते के आने वारी जो चीजें हैं वो केवल उस प्राप्त का एक हिस्सा है एक process है तो you can achieve the wonders in life